अपने परिवार की समस्या का समय पर निराकरण करें आपकी सुच भूच से व्यापर व्यवसाय लाब दायक रहेगा दुर्णिश्टर से कठिन कारय भी हल होंगे राजनीतिक व्यक्तियों से लाब मिलेगा रचनात्म कारय होंगे व्रिश आपकी आर्थिक स्थिती मनोबल में व्रद्धी करेगी संतान की और से अच्छे समाचार सुनने को मिलेंगे अनावश्यक खर्चिले कारियों से दूर रहें वहां सावधानी से चलाएं मिथुन दूसरों पर आश्रित रहना छोड़ दें कारे सिद्धी से प्रबल आत्म विश्वास बढ़ेगा प्रेम प्रसंगों में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं आर्थिक स्थिती उत्तम रहेगी बुरियादतों पर अंकुष जरूरी है कल्प नौकरी में आर्थिक लाप के योग हैं अपने व्यवसाय को बढ़ाने के प्रयास करेंगे मनोबल में व्रद्धी होने के कारण तनाव में कमी होगी पेट से संबंदित रोग उभर सकता है सिंग अक्समात किसी बड़े खर्च की आशंका है समाज में पतिष्ठित व्यक्तियों से संपर्क बनेगा व्रद्ध व्यक्तियों के स्वास्थ पर ध्यान दें आपकी बुद्धी मता सामाजिक सम्मान दिलाएगी धर्म कर्म में समय भी देगा कन्या कारेक शेत्र में सुकर्मों के कारण लाबकारी परिणाम देखने को मिलेंगे व्यापारी कार्यों में किसी भी तरह के लापरवा ही ना करें आर्थिक स्थती अच्छी रहेगी, निर्णै बदलने होंगे तुला, कारे स्थल पर जोखिम जवाबदारी के कामों में साफधानी रखें प्रतिष्टित व्यक्ती से भेट के कारण आपके लाब में व्रद्धी होगी वैवाहिक प्रियास में सपलता के योग है व्रिश्चिक, पारिवारिक मद्भेट समाप्त होंगे आर्थिक स्थती मजबूत होगी मनोबल बढ़ेगा संतान सोक संभव है कार्यक्षेत्र में कोई शुब समाचार प्राप्त हो सकता है पारिवारिक संबंध मधूर एवं प्रगाड होंगे धनू बिना सोचे समझे कि ये कार्य नुकसान देंगे उत्सहावर्दक एवं मनुरंजन में दिन रहेगा कई दिनों के रुकेकारे पूर्ण होने के अफसर है लंबे समय के बाद किसी प्रिय व्यक्ती से भेट हो सकती है मकर व्यस्तता के कारण आपरिवार को नजर अंदाज कर रहे हैं साज़दारी में लाब दायक सौदे होंगे जरूरी कारियों को पूरा करने के लिए रिल लेना पड़ सकता है जल्दवाजी में निल्णे ना ले कुम्ब आज इविका के क्षेत्र में लाब दायक योग बनेगा कारेस्थल पर शुपचिंतकों का मार्क दर्शन आपकी समस्याओं को हल करेगा इश्वर में आस्था बढ़ेगी शीत संबन्नित रोग से क्रसित रहेंगे मीन आज कारेस्थल पर मान सम्मान बढ़ेगा जीवन साथी का सहयोग मिलेगा क्रोधवा शिग्रता का त्याग कर विवेक से काम ले लापरवाही ना करें आलत सित्यागें दूसरों की निंदा करने से बचें